सीरल नाम करण में रियल अनन्या की हो गई है शो में एंट्री और वो भी एक बार डांस के रूप में जिसकी वज़े से दयावंती महता के रास्ते में आ जाती है रुकावट सीरल नाम करण में काफी इंट्रेस्टिंग ट्विस्ट चल रहा है दया केतन और दिक्षा तीनों ही असली अनन्या की तलाश में निकल पड़ते हैं क्योंकि उन्हें पता चल गया है कि ये तो अनन्या बन कर रह रही है वो तो अमनी है और वो मरीन नहीं है उनको असली अनन्या मिल जाती है जो कि एक बार डांसर है और ये किरदार सनामी शेक निभाती वे नजर आएंगी अमूल अनन्या को किरड़ कर लेगा और वो उसे पूरा सच निकलवाएगा जहां उसे पता चलेगा कि नीला और अपनी उसके आइडेंटिटी यूज़ कर रहे थे और बदले में उसे बहुत पैसे दे रहे थे लेकिन कहानी में एक ट्विस्ट आता है क्योंकि ये सब भी सच नहीं होगा और ये सब भी नील अवनी और नीला का एक प्लान होगा दयावंती मेहता की सच्चाई सबके सामने लाने के लिए क्या नील अमनी को इसाफ दिलाने में कामयाँ हो पाएगा यह जानने के लिए प्लीज सीरल नाम करण में रियल अनन्या की हो गई है शो में एंट्री और वो भी एक बार डांसर के रूप में जिसकी वज़े से दयावंती महता के रास्ते में आ जाती है रुकावट सीरल नाम करण में काफी इंट्रेस्टिंग ट्विस्ट चल रहा है दया केतन और दिक्षा तीनों ही असली अनन्या की तलाश में निकल पड़ते हैं क्योंकि उन्हें पता चल गया है कि ये तो अनन्या बनकर रह रही है वो तो अमनी है और वो मरीन नहीं है उनको असली अनन्य यहां उसे पता चलेगा कि नीला और अपनी उसकी आइडेंटिटी यूज़ कर रहे थे और बदले में उसे बहुत पैसे दे रहे थे अनन्या उन लोगों को ये भी बताती है कैसे उसके प्लान की वज़े से उसने अमनी महता बनने का ड्रामा भी किया था और दया ये सब सुनकर बहुत गुसा हो जाती है उसे नीला और अपनी पर बहुत गुसा आता है और वो सोचती है कि भला वो दोनों उसके अगेस कैसे प्लान कर सकते हैं लेकिन कहानी में एक ट्विस्ट आता है क्योंकि ये सब भी सच नहीं होगा और ये सब भी नील अपनी और नीला का एक प्लान होगा दयामदी मैता कि सच्चाई सब के सामने लाने के लिए क्या नील अमनी को इंसाफ दिलाने में कामयाँ हो पाएगा ये जानने के लिए प्लीज